बिस्मिल्ले रुमानी रहीम अस्सलाम अलेकुम वेलकम टू स्माइली फूड और मैं हूँ नाहिद आज हम बनाएगे हरी पियाज और आलू की सबजी कम से कम मसालों के इस्तिमाल के बावजूद भी ये सबजी काफी टेस्टी बनती है जटपट बनने की वज़ा से टिफिन बॉक्स के लिए भी बिल्कुल पर्फेक्ट रेसिपी है आप इसे रोटी या खिचडी के साथ भी खा सकते हो तो चलिए बहुत ही आसान और सिंपल हरी पियाज की सबजी को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं हरी पियाज की सबजी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक गड़ी हरी पियाज लिए इसे काटने से पहले हमें अच्छे से दो लेना है तो देखिए कुद्देर मैंने इसे पानी में भीगो कर राकी थी ताकि इसमें कोई भी मिट्टी वागे रहा हो तो निकल जाए और उ हरी पियास को काट लिए मैंने चलिए अब इसकी सबजी बना लेते गैस पे कड़ाई रखिए इसमें दो से तीन चमत तेल डालेगे तेल गरम हो गया है एक छोटा चमत जीरा डालेगे बिसमिलाय रफानी रहीम जीरे को अच्छे से तड़क ने देते यहां पर देखे अब चाहिए तो लीसन को खूत बोले सकते हो थोड़ा से लेसन और जीरे कम अच्छे से फ्राई कर लेते अ लेसन भी अच्छी तरह से यहां पर फ्राय हो गया, इस टाइम पर हरी मिट डालेगे, बीच में से कट करके, एक मीडियम साइज का टमाटर लिया है, बारी कट कर, अब साथी में हरी प्याज जो काट के रखिए, वो डाल देते, बिस्मिल्ला एरमानी दो, नमक डालेगे टेस्ट के साब से, आदा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच फूल भर के लाल मीच का पाउडर, मिला देते से, हरी प्याज में काफी सारा पानी होता है, तो देखिए, एक मिनट के लिए हम इसे मिक्स कर लेते, आट में यह हरी प्याज की सबजी आलू के सा बना रही हूँ, यह मैंने मिक्स कर दी, दो मीडियम साइज के आलू लिए हूँ मैंने, और देखिए इसका छिलका निकाल कर इस तरह से मीडियम साइज में काट लिए, तो यह डाल देते, आप चाहे तो हरे मटर हो तो वो भी डाल सकते हो, बहुत ही कम मसाले से आज यह सब सबजी बना रही हूँ में, अभी गर्मी का मौसम भी है, और बहुत ज्यादा मसाले वाले खाने नहीं खाना चाहिए, बिल्कुल कम मसालों से सबजी तयार होती है, इसे मिक्स कर देगे, एक से दो मिनट के लिए हम तेज आज पर मसाले को अच्छी तरह से आलू के साथ आलू को गलने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेगे, ताकि आलू हमारे अच्छी तरह से गल जाए, तो यहाँ पर आदा गिलास मेंने पानी डाल दियू, एक बार अच्छे से मिक्स करेगे और मीडियम फ्लेम पर हम आलू के गलने तक यह सबजी को पका लेते हैं, इसे में ढग देती हूं मीडियम फ्लेम पर, बीच में एक बार चेक कर लेना है, अरी पियास की सबजी को पकते वें, यहाँ पर 6-7 मिनट हो गए, एक बार हम चेक कर लेते हैं, तो आलू चेक कर लेती हूं, पियास तो बहुत जल्द थोड़ा और हम गलाएगे, गैस की फ्लेम में एक दम धीमी कर देती हूं, आप इस टाइम पर थोड़ी सी ग्रेवी लुत पुती सी खाना पसंद करते हो, रोटी के साथ, तो थोड़ा पानी डाल सकते हो, इसे ढग देती हूं, और 3-4 मिनट फिर से आलू की पूरी तरह से पकने देती हूं, यहां पर सबजी को पकते वे, फिर से 5 मिनट हो गए है, हम चेक कर लेते, माशारला देखिए, सबजी का कलर कितना बहतरीन दिख रहा है, आलू को भी चेक कर लेते, यह देखिए, आलू भी पूरी तरह से गल चुके, तो इस टाइम पर अब हम डालेगे, एक चमच कसूरी मेती, इससे टेस्ट और ज्यादा बढ़ जाता है, तो इस तरह से हातों पर क्रश करके डाल देते, फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, इससे मिक्स कर देगे, तो लास्ट में कसूरी मेती को डालना है, और अब मैं गैस बन कर देती हूं, और देखिए, य ये सबजी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, बहुत ही कम मसालों से मैंने इसे तयार कियू हूँ, और गर्मी casing CAP, वाला ही खाना चाहिए, तो मिर्च मसाले और धनिया पाउडर तो बिल्कुल भी नहीं ढ़ाली, मैंने नहीं गरम मसाला ढाली ही, फिर भी माशाला देख और अगर आपको मेरे आज की रेसीपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा अपना बहुत सारा खयाल रखिएगा दूआओं में मुझे आपीज आपीज कि अस्थ cambi और शवाओं में पुरी आप सब्सक्राइब कि में झाम सब्सक्राइब जापमते है तो जापना बहुत सारा खली है पसक्कोषब आपनापने में पसक्ताइगे टूआब में छारा आपके अधना टूआपरinstant difे झाल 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 झाल